आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। ITC जो आपका है CREDIT LEDGER में, वो तो आपने ब्लॉक करते कई बार देखा होगा, लेकिन आज आप पहली बार देखोगे कि CREDIT LEDGER आपका माइनस में आ रहा है। सर माइनस में CREDIT LEDGER? हाँ जी, यहां पर देखो माइनस में CREDIT LEDGER आ रहा है, और वो भी 20 लाख रुपए से। ऐसा क्यों हुआ, इस बात को समझना। हमारे ये जो क्लाइंट हैं, हमारे ये जो मेंबर हैं, इनके CREDIT LEDGER में एक भी रुपया नहीं था, लेकिन डिपार्टमेंट ने क्या करा, डिपार्टमेंट ने रूल 86A का यूज करके इनके CREDIT LEDGER को ब्लॉक कर दिया। ब्लॉक कर दिया मतलब कि उसमें पैसा नहीं था, उसमें एक एंट्री डाल दी कि भाई तुम्हारा ये 20 लाख रुपए का ITC ऐसा है जो कि वैलिड नहीं है, तो हम आपके CREDIT LEDGER में ये 20 लाख रुपए की एंट्री कर रहे हैं। और इस वजह से जो ये CREDIT LEDGER है, ये हमारा CREDIT LEDGER आ गया माइनस के अंदर। सर ऐसा कैसे हो सकता है? भाई मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ, ये ऐसा हुआ है। कैसे हुआ है मैं आपको दिखा देता हूँ समरी लेजर में जाकर। अगर आप समरी लेजर में यहाँ पर जाकर देखोगे, अभी गवर्नमेंट ने क्या करा है, एक 20 लाख की एंट्री इनके लेजर में डाल दी है। सर ऐसा गवर्नमेंट ने क्यों करा, इस बात को समझिएगा। और इस केस में अब आपको करना क्या है, क्योंकि ये चीज आपको ध्यान से समझनी है कि अगर आपके CREDIT LEDGER में माइनस में फिगर आ रही है तो आप थ्री बी फाइल नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे थ्री बी फाइल, मैं आपको बताता हूं। यहां पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो 10 दिसंबर को, अभी 3-4 दिन पहले, इन्होंने एक डेबिट एंट्री डाल दी 20 लाख रुपए की। चूंकि यहां पर CREDIT LEDGER में कोई बैलेंस ही नहीं था, तो जैसे ये 20,23,000 की एंट्री डाली गई तो ये CREDIT LEDGER माइनस में हो गया। अब ये जब माइनस में हो गया, इससे हमारे क्लाइंट को दिक्कत क्या हुई? सर दिक्कत तो बाद में बताना, पहले ये बताओ क्या ऐसा डिपार्टमेंट कर सकता है कि आपके CREDIT LEDGER में कोई बैलेंस ना हो और वो एक एंट्री डाल दे और आपके CREDIT LEDGER को माइनस कर दे? भाई देखो, डिपार्टमेंट आजकल क्या बना हुआ है GST में, भगवान। तो डिपार्टमेंट तो कुछ भी कर सकता है। सर लॉ के हिसाब से कर सकता है या नहीं? भाई लॉ तो मैं अगर तुम्हें बता दूं तो डिपार्टमेंट कहता हमें लॉ मत बताओ, लॉ बताना हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट को जाकर, हमें सेक्शन मत पढ़ाओ। लेकिन अगर आप मेरे से सेक्शन के बारे में पूछेंगे तो जो हमारा रूल 86A है वो कहीं भी ऐसा नहीं कहता कि अगर आपके CREDIT LEDGER में बैलेंस नहीं है तो आप उसे वहां पर माइनस में ले जाओ, वहां पर उसकी एंट्री डाल दो। यहां पर देखो अब दिक्कत क्या होगी, जैसे ही अब आप थ्री बी फाइल करने जाओगे, आप समझना इससे बहुत बड़ी दिक्कत होने वाली है।
जैसे ही हम अब ये थ्री बी फाइल करने जा रहे हैं तो हमारी लाइबिलिटी थ्री बी से निकलती है तीन लाख सत्तावन हजार। लेट सपोज मान लो सात लाख की लाइबिलिटी बनती है और छह लाख का ITC है, तो हमारी लाइबिलिटी बनती है एक लाख रुपए। हम एक लाख रुपए पे करके थ्री बी भर सकते थे, लेकिन जैसे ही डिपार्टमेंट ने हमारे CREDIT LEDGER को माइनस करा, वो भी बीस लाख रुपए से, तो जैसे ही अब हम थ्री बी फाइल करने जाएंगे तो ये बीस लाख रुपए का माइनस बैलेंस आ जाएगा यहाँ पर। और जैसे ये बीस लाख का माइनस बैलेंस आ जाएगा तो ये मुझे थ्री बी फाइल नहीं करने देगा। वो क्या कहेगा, पहले बीस लाख रुपए जमा करो फिर आप थ्री बी फाइल करो। क्या ये गलत हो रहा है या सही हो रहा है, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। क्या ये एज पर रूल हो रहा है या नहीं हो रहा, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। सर अगर मैं आपको बताऊं तो दो सर्कुलर इशू करे हैं डिपार्टमेंट ने। कौन कौन से सर्कुलर इशू करे हैं? एक तो दो नवंबर को हमारा सेंट्रल का सर्कुलर आया कि भाई यहाँ पर सारे GST ऑफिसर अपनी मनमानी करते हैं, तो वो मनमानी ना करें, तो उन्होंने वो सर्कुलर दिया। इससे पहले अगर आप देखोगे तो एक स्टेट का सर्कुलर आया हुआ है। यहाँ पर इन दोनों सर्कुलर को जब आप पढ़ते हो तो यहाँ पर इन्होंने क्लियर बोला है कि भाई जब भी आप ITC ब्लॉक करोगे रूल 86 ए के अंदर, तो आप यहाँ पर जो असेसी है उसे इन्फॉर्म करोगे। कैसे इन्फॉर्म करोगे? आप उसे मेल करोगे, एक फिजिकल कॉपी दोगे, पोर्टल पर दिखाओगे, आप साथ में रीजन डालोगे कि किस वजह से आपका ब्लॉक किया है। और आप वो रीजन डालने से पहले आपके पास एविडेंस होना चाहिए कि किस एविडेंसेस के बेसिस पर आपने ये रूल लगाया है। और इस रूल के अंदर ना कई सारी कंडीशन है। एक कंडीशन ये है कि आपने बोगस ITC ले लिया, एक कंडीशन ये है कि जिस बिलो पर आपने ITC लिया है वो सप्लायर अभी एग्जिस्ट नहीं करता, तो आप यहाँ पर उसे पूरी कंडीशन दोगे। अब आप मुझे बताना कमेंट बॉक्स में लिखकर, जब मेरे क्लाइंट ने परचेज करा उससे 2018 में और उसके बाद आप नोटिस भेज रहे हो मुझे 2021 में, तीन साल बाद मुझे नोटिस भेज रहे हो, तो क्या ये मेरी जिम्मेदारी है कि वो एग्जिस्ट करता है 2021 में या नहीं करता? जब मैंने उससे परचेज करा था तब वो एग्जिस्ट करता था 2018 में, लेकिन आप ना नोटिस नहीं भेज रहे थे। पहले तुमने मुझे सम्मन भेजा 2018 में, ठीक है, पहले मैं सम्मन का रिप्लाई देता रहा, फिर उसके बाद आप ITC ब्लॉक कर कर बैठ गए, फिर मैं उसका रिप्लाई दूंगा। तो यहाँ पर इन्होंने क्लियर लिखा है कि ITC ब्लॉक करने के बाद ना आपको कार्रवाई करनी चाहिए सेक्शन 73 74 में, लेकिन डिपार्टमेंट कार्रवाई नहीं कर रहा, नोटिस नहीं दे रहा 73 74 में, क्योंकि अगर वो नोटिस दे देगा तो फिर तो कार्रवाई शुरू हो जाएगी, हम नोटिस का रिप्लाई देंगे, फिर वो ऑर्डर देगा, हम अपील में जाएंगे। लेकिन वो उससे पहले ही ब्लॉक कर दे रहा है और ब्लॉक करने के बाद बता भी नहीं रहा। जब हम ये थ्री बी फाइल करने गए तब हमें ये चीज पता लगी।
जब हम डिपार्टमेंट गए कि भाई ये ऐसे कैसे कर रखा है, तब उन्होंने बताया कि आपकी ये दो पार्टी है जिनसे आपने परचेज के बिल लिए हुए हैं और इन पर हमें डाउट है। तो क्या डिपार्टमेंट को ये चीज रिटर्न में नहीं देनी चाहिए? क्या डिपार्टमेंट को पहले से नहीं बताना चाहिए? जब हम उसके पास जा रहे हैं तब वो हमें बता रहा है ये गलत है या नहीं है, और आपने ऐसे ब्लॉक कर दिया 20 लाख का ITC. अरे ITC ब्लॉक करना समझ आता है, लेकिन जब मेरे CREDIT LEDGER में बैलेंस ही नहीं है तब आप उसे माइनस में डाल के बैठ जाते हो। ये कहाँ के लॉ में लिखा हुआ है, मुझे ये तो बता दो। यहां पर तो जो ये सर्कुलर आया इसमें क्लियर लिखा हुआ है कि भाई जितना CREDIT LEDGER का बैलेंस है, जितना CREDIT LEDGER का बैलेंस है उतना ब्लॉक कर सकते हो, उससे ज्यादा ब्लॉक नहीं कर सकते। और अगर मैंने सीजीएसटी का फ्रॉड ITC लिया है तो एसजीएसटी को ब्लॉक नहीं कर सकते, आईजीएसटी को ब्लॉक नहीं कर सकते। मतलब कि जो हमारे क्रॉस यूटिलाइजेशन के रूल हैं उन्हीं को फॉलो करते हुए आप ITC ब्लॉक करोगे। लेकिन इस वाले केस में क्या करा है डिपार्टमेंट ने, इस वाले में तो मेरे हाथ में CREDIT LEDGER था ही नहीं, तब भी मेरा ITC ब्लॉक कर दिया, जो कि सरासर गलत है। तो जब आप इन दोनों सर्कुलर को पढ़ते हो, कंबाइंड रीडिंग करते हो, तब आपको पता लगेगा कि भाई ये डिपार्टमेंट ने गलत करा है। लेकिन हम तो पढ़ना चाहते ही नहीं, हम तो पढ़ते ही नहीं है। अब हमारे को नोटिस आ गया है, बस हम डिपार्टमेंट में जाएंगे, ठीक है, उनसे बोलेंगे, उल्टा सीधा रिप्लाई देंगे। ऐसा मत करो। अगर आपको इसका रिप्लाई देना है, इन दोनों सर्कुलर को पढ़ो, और इन दोनों, क्योंकि ये सर्कुलर जो है ये बाध्य है, डिपार्टमेंट मानेगा इन चीजों को। अगर डिपार्टमेंट इन चीजों को नहीं मानता है तो आप डिपार्टमेंट के अगेंस्ट एक्शन ले सकते हो। मैं हाथ जोड़ के डिपार्टमेंट से विनती करता हूं कि अगर आपके पास कोई व्यक्ति रिप्लाई बनाकर लेकर आता है तो इन सर्कुलर के बेसिस पर लेकर आता है तो आप उसे कंसीडर करें। आप ये ना कहें लॉ में क्या लिखा है हमें नहीं पता, हाई कोर्ट जाओ, सुप्रीम कोर्ट जाओ, ऐसा मत कहना, क्योंकि यहां पर आपने 20 लाख का ITC ब्लॉक कर दिया है। अब ये व्यक्ति अपनी थ्री बी नहीं फाइल कर पाएगा। क्यों थ्री बी फाइल नहीं कर पाएगा? क्योंकि इस पर 20 लाख रुपए है ही नहीं। आपने तो तुरंत की तुरंत 20 लाख रुपए कहा कि लेकर आ जाओ, नहीं तो थ्री बी फाइल नहीं कर पाएंगे। अब ये जब थ्री बी फाइल नहीं कर पाएगा, इस पर लेट फीस लगती रहेगी, सामने वाले को ITC नहीं मिलेगा, फिर इसका ई वे बिल ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है, फिर सामने वाले को ITC नहीं मिलेगा, तो इसका तो पूरा बिजनेस ठप हो जाएगा। तो आपको ये पावर किसने दी कि आप ITC को ऐसे ब्लॉक कर दो, ठीक है, मतलब बैलेंस नहीं भी है तब भी ब्लॉक कर दो, माइनस में डाल दो। ऐसा बिल्कुल नहीं, आपने बहुत गलत करा है मेरे हिसाब से। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। आपको शू मोटो इस तरह की चीजों को हटाना चाहिए। आपको सेक्शन 73 का नोटिस देना चाहिए, सामने वाले व्यक्ति से रिप्लाई मांगना चाहिए। आप कैसे कह सकते हो कि ये वाला व्यक्ति फ्रॉड है, बोकस है? अगर आप ऐसा कहते हो तो आप अपने क्लाइंट को रिटर्न में लिख कर दो। लेट सपोज ये वाला जो क्लाइंट है इसने मेरे से माल परचेज कर लिया, मैंने सारी चीजें दे दी, ठीक है, उसके बाद मैंने कहा भाई इंडिया में कुछ काम नहीं है, चलो फॉरेन चलते हैं, कुछ और करते हैं, या मैंने अपना बिजनेस बंद कर दिया। तो अब मैंने बिजनेस बंद कर दिया तो इसमें उस रिसिपेंट की क्या गलती है जिसने 2018 में मेरे से सामान खरीदा था, तो उसकी तो यहाँ पर कोई गलती नहीं है ना, तो आप उसे क्यों पनिश कर रहे हो। तो यहाँ पर इस दोनों सर्कुलर को पढ़कर आपको रिप्लाई देना है। ये दोनों सर्कुलर अगर आप चाहते हो तो हम अपनी जो हमारी मैगजीन है, कौन से महीने की, जनवरी का एडिशन है, उसमें हम आपको ये सर्कुलर की पूरी आपको शॉर्ट फॉर्म में पूरी समरी बनाकर दे देंगे, जिससे आप रिप्लाई बना सको। अगर आपने अभी तक हमारी मैगजीन नहीं ली है, इस नंबर पर व्हाट्सअप करके मैगजीन ले लो। दिसंबर की मैगजीन सबको मिल गई होगी, पढ़ने की आदत डाल लो भाई साहब। अगर आप नहीं पढ़ते हो GST को तो आप इनके रिप्लाई नहीं दे सकते। और अगर आपको पूरा डिटेल GST पढ़ना है, क्योंकि देखो मैंने रूल 86 ए पढ़ा, मुझे पता है उसके अंदर ऐसी कोई पावर नहीं है कि डिपार्टमेंट ऐसे आपको माइनस में CREDIT LEDGER कर देगा, ठीक है। मुझे पता है कि डिपार्टमेंट ये चीजें नहीं कर सकता, डिपार्टमेंट ने ये गलत करा है। तो अगर आप भी ये सारी चीजें सीखना चाहते हो तो भैया इस दिसंबर 26 दिसंबर 2021 से हमारा दिल्ली में नया बैच शुरू हो रहा है GST का। अगर आपको ज्वाइन करना है तो ज्वाइन करो। अरे सर हम तो मुंबई से हैं, हम तो बिहार से हैं, कैसे ज्वाइन करेंगे? टेंशन मत लो, तुम्हारे लिए हमने क्या कर रखी है, पेन ड्राइव का कोर्स ला रखा है। आप वो हमारी पेन ड्राइव परचेज कर लो, जिससे कि आप अपडेट होते रहो। और हाँ भाई, डिपार्टमेंट से पंगा मत लो। अब की इकतीस दिसंबर, इकतीस दिसंबर जो हमारी लास्ट डेट है किसकी, GSTR-9 और 9C की, तो उसे फाइल करना शुरू कर दो। भाई ये डेट बढ़ेगी सर, ये तो भैया बढ़ भी सकती है, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन फिर भी आप अपनी तैयारी रखो। इसलिए हमने 19 दिसंबर को एक वेबिनार रखा है, अगर आप वो ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर लो। कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर बताओ कि डिपार्टमेंट ने जो ये करा ये सही करा या गलत करा, इस तरीके से माइनस में CREDIT LEDGER करने का क्या तुक है, क्या डिपार्टमेंट की यहाँ गलती है या नहीं। आपके केस में अगर हुआ है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। अगर आपको वेबिनार में मैगजीन या पेन ड्राइव लेनी है, जिन लोगों की पेन ड्राइव एक्सपायर हो गई है उन्हें बता रहा हूँ कि नया कोर्स अपडेट कर लो, सारी नई रिकॉर्डिंग्स आपको मिल जाएगी, तो आप अपनी पेन ड्राइव को रिन्यू कर लो। GST में काम करते समय अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप हमारी पेड मेंबरशिप भी ले सकते हैं, तो आपको सारी जानकारी इन नंबर से मिल जाएगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना, वीडियो को लाइक करना, चैनल आपने सब्सक्राइब कर ही दिया होगा, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो वीडियो सबसे पहले आपको मिल जाएगी, नहीं तो वीडियो ढूंढते हुए आपको आना पड़ेगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूं। Thank you for watching.